Hello everyone and welcome back to my channel तो हम सब को पता है कि जो plants और trees होते हैं वो हमें food प्रोवाइड करते हैं उनसे हमें wood मिलता है plants और trees हमें oxygen प्रोवाइड करते हैं और हमारे environment को clear रखने में ये कितना बड़ा role play करते हैं बट इस सब की बावजूद भी कुछ plants ऐसे भी हैं जो हम humans और animals के लिए बहुत ज़्यादा dangerous होते हैं और जिनको कहा गया है 7th deadliest plants on the planet earth तो आईए जालते हैं इन 7th deadliest plants के बारे में जिनसे आपको दूरी रहना चाहिए नमबर 7, water hemlock जिसका scientific name Cicuta maculata है ये plant poison hemlock plant के closely related है जिसके वज़े से सौकरेट जो the famous Greek philosopher थे उनकी death भी होई थी ये plant North America का सबसे toxic plant है क्योंकि इस plant में deadly cytoksin होता है अगर कोई human इस plant को गलती से भी खा लेता है तो उसके अंदर बहुत सारे जानलेवा symptoms दिखने लगते हैं जैसे painful conversions यानि blood में बहुत ज़ादा air bubbles बनने लगते हैं इसके अलावा abdominal cramp, nausea और फिर आखिर में death हो जाती है अगर कोई लगली बच भी जाता है तो उसकी memory पूरी तरह से erase हो जाती है और वो अपनी बाके की जिंदगी एक handicap की तरह बिताता है इस plant के नाम से पता चल रहा है ये plant कि इतना ज़ादा dangerous है इस plant का scientific name atrapa bilidona है इस plant पे बहुत सारी sweet berries लगती है जो जादा तर बच्चों को, इविन बड़ों को भी बहुत जादा लुभाती है उन्हें खाने के लिए ये plant central और southern और एशिया में पाया जाता है इस plant की leaves dull green कलर की होती है और इन पे shiny black berries लगती है जो बिल्कुल cherries की size की होती है अगर कोई berries को खा लेता है तो उसको paralysis हो जाता है और उसका hurt भी काम करना बंद कर देता है यहाँ तक की इस plant की सिर्फ leaf के contact में आने से skin irritation होने लगता है इस plant का scientific name agritina altissima है और इसी plant की वज़े से Abraham Lincoln की mother Nancy Hank की दिर्फ भी होई थी यह एक North American herb है जिसकी उपर बहुत सारे white flowers होते हैं और उनमें Trimetol नाम का एक toxic alcohol होता है Abraham Lincoln की mother Nancy Hank की दिर्फ इस plant को खाने के वज़े से नहीं होई थी बलकि उस गाई की दूद पीने के वज़े से होई थी जिस गाई ने इस plant को खाया था अगर कोई animal गलती से भी इस plant को खा लेता है तो उसकी milk और mint दोनों ही poisonous हो जाते हैं और इसकी symptoms है nausea, weakness, loss of appetite, पेट में बहुत तिस दर्ध होना, दबान का रेट हो जाना, blood में acidity होना, और फिन लास्ट में ड्रेथ हो जाती है caster oil भी निकलता है और इस plant में resin नाम का एक जहर होता है इस पौध है कि सिर्फ एक से दो बीजे खाने से ही एक बच्ची की मौत हो सकती है क्योंकि इन्हें खाने से cells में बन रही protein का process रुख जाता है और इसके साथ साथ vomiting, diarrhea, scissors होने लगता है और लास्ट में death हो जाती है इसी जहर का use 1978 में जोर्जी मार्कोव को मारने के लिए किया गया था जो एक जनरलिस्ट है इस plant का scientific name Arbyus bricatoricus है इस plant की seeds में Arbyn नाम का जहर होता है जो cells में के अंदर बन रही protein की processing को रोग देता है यह tropical era में पाई जाने वारा plant है और इसकी seeds का use जोल्री बनाने में भी किया जाता है वैसे तो यह seeds poisonous नहीं होती है पर तब तक जब तक इन में किसी तरह का scratch ना हो और अगर कोई इनसान किसी tuti हुई या फिर scratched seed को छूता है तो इसके अंदर इस seed का poison चला जाता है इसकी एक बीच का सिर्फ 3 microgram air wing एक adult की जान ले लेता है जो कि एक पूरे seed के poison से बहुत कम है बहुत सारे jewelry makers की सिर्फ इन seeds को छूने के बज़र से मौत भी हो चुकी है इस plant का scientific name nerium oleander है यह एक बहुत ही beautiful plant है जो अपने flowers के लिए जाना जाता है इस plant की सारे ही parts बहुत जहरी ले होते है और उनमें जानलेवा cardiac glycoside होता है जिनको allian dream और nerine भी कहा जाता है अगर कोई इस plant की किसी भी part को खा लेता है तो उसको vomiting, diarrhea, erratic pulse, scissors, coma ऐसे बहुत सारे symptoms दिखने लगते है और फिर उसकी death हो जाती है और अगर कोई इस plant की पत्तो की physical contact में भी आ जाता है तो उसको skin irritation होने लगता है इस plant का जहर इतना ज़्यादा खतरनाक है कि अगर कोई उस honey को खा लेता है जिसकी मधुमक्या इस plant पर आई थी तो वो इंसान बिमार पर जाता है इस plant का scientific name nicotiana tobacco है और tobacco दुनिया का सबसे ज़्यादा उगाया जाने वाला non-food plant है इस plant के सभी parts में ज़्यादतर इसकी leaves में toxic alkaloid nicotin और anabacin होता है जिसको अगर खाये जाए तो जानलेवा भी हो सकता है nicotin माइन को effect करता है और इसे एक बार लेने के बाद addiction हो जाता है यानि कि अगर जो भी इसे एक बार खा लेता है उसे इसको बार बार खाने का मन करता है हर साल 5 million से भी ज़्यादा लोगों की मौत सिर्क tobacco की बज़ासे होती है और इसलिए tobacco deadliest plant की list में top पर है So friends I hope you like the video अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही बहुत सारे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिए and see you guys in next video Till then, Bye